Hello friend, myself doctor Jitendra. मैं पशुपालक किसान भाइयों के पशुओं में होने वाली छोटी मोटी बीमारियों का घरेलू उपचार बताता हूँ या देसी उपचार बताता हूँ। लेकिन कुछ किसान भाइयों ने कमेंट किया था और पूछा था कि कैसे घर पे बैठे बैठे आप कैल्शियम बना सकते हैं, क्योंकि किसान भाइयों के लिए जो कैल्शियम की सिरप लाते हैं दस लीटर पाँच लीटर की, बहुत ज़्यादा कॉस्टली होती है, बहुत महँगा पड़ता है, जिससे उनको फ़ायदा कम होता है। तो इसके लिए जो है हम आपको बताएँगे कैसे आप घर पे कम लागत लगा के कैल्शियम तैयार कर सकते हैं, अपने पशुओं को दे के दूध की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। क्योंकि दूध में बहुत मात्रा में कैल्शियम उतरता है। अगर पशुओं को ढंग से अच्छे चारे, खल, दाना नहीं मिला और साथ में एक्स्ट्रा कैल्शियम न दिया जाए तो पशु को जो दुधारू पशु होती हैं, गाय भैंस, जब ज़्यादा दूध देने लगती हैं तो उनका जो कैल्शियम की कमी होती है तो वो हड्डियों से कैल्शियम कन्वर्ट होके आने लगता है और पशु कमज़ोर होने लगती है और अगले ब्यात के लिए भी नहीं तैयार हो पाती है, टाइम से गाभिन नहीं होती है, प्रेग्नेंट नहीं होती है, या अगला बच्चा जब देगी तो दूध भी बहुत कम कर देती है। तो इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि पशुओं को पर्याप्त मात्रा में कैल्शियम दिया जाए। तो बहुत से किसान भाई आ, मार्केट से कैल्शियम लाते हैं तो कैल्शियम वो भी अच्छा होता है जो ब्रांड कंपनियों की है, अच्छी क्वालिटी की है, लेकिन बहुत महँगा पड़ता है। तो इसके लिए हम आपको विधि बताएँगे कैसे आप घर बैठे बैठे कैल्शियम कम लागत में सस्ता, मतलब न के बराबर पैसा खर्च करके भी कैल्शियम तैयार कर सकते हैं, अपने पशुओं को दे के अच्छा दूध का प्रोडक्शन बढ़ा सकते हैं। तो इसके लिए लेना क्या है, आपको लाइम लेना है, ठीक है, लाइम पाउडर जिसको हिंदी में चूना बोलते हैं। आपको कच्चा चूना लेना है पाँच किलो, ठीक है। जो विधि हम बता रहे हैं इस विधि से आप बनाइएगा। अगर आपको कम बनाना है तो उसी रेशियो में जो है पानी और चूना कम करना है। पहले आपको मैं पाँच किलो चूने के हिसाब से बताता हूँ। पाँच किलो चूना लेना है आपको, एक बड़ा बर्तन लेना है। अगर सीमेंटेड कोई हो, जैसे मेंजर होता है जिसमें पशु चारा खाती नाद है, तो नाद कम से कम जिसमें तीस से पैंतीस लीटर पानी आ जाए, इतना बड़ा कोई कंटेनर लीजिए या प्लास्टिक का लेंगे, बहुत पतला लेंगे तो क्या होता है कभी-कभी चूना जब उसमें पानी डालेंगे तो उबाल मारती गर्म होके फट न जाए, तो नाद लीजिए या कोई बड़ा कंटेनर लीजिए जिसमें तीस से पैंतीस लीटर तक पानी आ जाए। तो इसमें लेना क्या है आपको, पहले पाँच किलो कच्चा चूना लेना है और उस कंटेनर में डाल देना है और उसमें आठ लीटर पानी मिलाना है। कितना पानी मिलाना है किसान भाई? आठ लीटर, ठीक है। पहले पाँच किलो चूने में आठ लीटर पानी मिलाना है। आप देखेंगे कि उसमें जैसे कोई अंदर से उबाल मार रहा है, खूब बॉइलिंग होगी, उबलेगा चूना, ठीक है, उसमें से गैस निकलेगी, बबूले निकलेंगे। ये दो से तीन घंटा खूब उबलेगा। फिर आपको डंडे से चलाना है, एक बड़ा सा डंडा ले लेना है और उसको चलाना है दो से तीन घंटे बाद। उसके बाद फिर तीन घंटे चार घंटे बाद थोड़ा उबाल कम हो जाए तो उसमें जो है आपको पानी मिलाना है फिर से।
जो आठ लीटर पानी मिलाएँ, अब तीन से चार गुना पानी और मिलाना है, तो नियर अबाउट चौबीस लीटर पानी फिर से मिलाना है। आठ लीटर पहले मिला है, चौबीस लीटर बाद में, मतलब बत्तीस लीटर पानी आपको, तीस से बत्तीस लीटर पानी कितने पाँच के जी चूने में मिलाना है, ठीक है। अब इसको ऐसे ही छोड़ देना है चला के बढ़िया से, ताकि चूना मिक्स हो जाए पानी में। इसको दिन में दो बार चलाना है, एक सुबह एक शाम को, खूब बढ़िया से डंडे से। ये तीन दिन तक चलाता चलाना है आपको, ठीक है। उसके बाद चौथे दिन आपको पूरी तरह छोड़ देना है। तीन दिन तक सुबह शाम दोनों टाइम चलाना है, ताकि चूना और पानी का मिश्रण बढ़िया से बन जाए। और तीन दिन के बाद आपको चलाना नहीं है, ना तो उसको छूना है, शांति से छोड़ देना है चौथे दिन पूरा। और शाम को आप देखेंगे कि चूना जो आप लिए थे वो नीचे बैठ जाता है और ऊपर जो है बीच में पानी रहता है साफ, और ऊपर एक पपड़ी सफ़ेद सी बांध लेती है। उस पपड़ी को छान के हटा लेना है और जो पानी बचा है, साफ पानी जिसमें चूना का घोल नहीं है, मग्गे से या किसी जग से, किसी बर्तन से उस पानी को निकाल के एक साफ, अच्छे साफ सुथरा ड्रम में भर लेना है, ठीक है। अब ये आपको उसमें चूना जो नीचे बैठा है वो नहीं मिलाना है, सिर्फ पानी लेना है। ये पानी आप ड्रम में भर के रख लीजिए। अब आपका कैल्शियम हो गया तैयार। ये इतना बढ़िया काम करता है, जहाँ जहाँ किसान भाई तैयार किए, हम कई डेयरियों में बताए हैं, तो कहें कि बहुत अच्छा काम कर रहा है। पहले मैं एक एक हज़ार दो दो हज़ार का सिरप पिलाता था कैल्शियम की, वो हमारा पैसा बच गया, मात्र सौ दो सौ दो सौ रुपये हम लागत लगा के और खूब बढ़िया कैल्शियम तैयार कर लिए हैं। इसको देना कैसे है, आपको सौ एम एल डेली देना है पशु को, ठीक है। जो पशु दूध दे रही हैं, गाय हो भैंस हो, बड़ी पशु हो, तंदुरुस्त पशु हो, उसको सौ एम एल डेली देना है। और बहुत ज़्यादा दूध दे रही हैं, दस लीटर से ज़्यादा दूध दे रही हैं, तो आप धीरे धीरे दोनों टाइम दे सकते हैं। सौ लीटर सौ एम एल जो है आप सुबह दीजिए और सौ एम एल शाम को दीजिए, ठीक है। और जो छोटे पशु हैं उनके लिए, जैसे बकरी है, भेड़ है, वो दूध दे रही हैं, तो उनके लिए भी कैल्शियम वो लोग लेते हैं, तो बहुत महंगा पड़ता है, गरीब किसान भाई हैं उनके लिए है, उनको आपको 10 से 15 एम एल डेली देना है यही पानी, ठीक है। तो पशु का कैल्शियम की पूर्ति ये करता है। आपका जो बड़े-बड़े कंटेनर लाते थे मार्केट से, वहाँ से पैसा बचता है। और पशु में इससे क्या होता है कि कैल्शियम की पूरी पूर्ति होती है, तो जिससे अच्छा दूध पकड़ती है और पशु भी स्वस्थ रहता है, तंदुरुस्त रहता है, ठीक है फ्रेंड। ऐसे इंपॉर्टेंट वीडियो किसान भाइयों के लिए लाता रहता हूँ, कैसे घर बैठे बैठे आप कैल्शियम तैयार करें, कौन-कौन से घरेलू उपचार हैं जिससे हम दूध बढ़ाया जा सके, कौन कैसे हम घर बैठे बैठे मिनरल मिक्सचर जो दो दो सौ रुपया किलो मिलता है, आप फ्री ऑफ कॉस्ट कैसे घर पे बना सकते हैं, ये सब चीज़ों के बारे में हम बताते रहते हैं। इसलिए हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर करें, जितना हो सके इसको शेयर करें ताकि सभी ज़रूरतमंद किसान भाइयों के पास हमारा वीडियो पहुंच सके। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, हम बताएंगे कैसे घर बैठे आप मिनरल मिक्सचर तैयार कर सकते हैं, कैसे घरेलू उपचार से आप जो है अपने पशुओं का दूध बढ़ा सकते हैं, दूध की मात्रा और क्वांटिटी या क्वालिटी दोनों। तो इन सब के बारे में अक्सर चर्चा करते रहते हैं। हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर करें। हमारा चैनल है Study By Dr J K। कोई चीज़ न समझ में आए तो हमें कमेंट जरूर करिएगा, और किस टॉपिक पे आप डिस्कस करना चाह रहे हैं, ये कमेंट करिएगा ताकि हम और अच्छे से वीडियो बना पाएँ। कोई चीज़ ना समझ में आए तो ज़रूर कमेंट करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.